Hello everyone, welcome to YCT book official. कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि सब अच्छे होंगे, सबकी क्लासेस अच्छी चली होंगी, सबकी पढ़ाई अच्छी चली होगी। चलिए बेटा, हम लोग बात कर रहे थे प्लांट किंगडम की। देखिए प्लांट किंगडम ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है प्लांट मॉर्फोलॉजी। क्लियर? इसको बोलते हैं पादप आकारिकी। मॉर्फोलॉजी का मतलब होता है कि बाहर से जो स्ट्रक्चर दिखाई दिए दे रहे हैं, जैसे कि जड़ की बात कर लें, तना की बात कर लें, ठीक है, पत्ती की बात कर लें, तो वो कैसे प्रेजेंट होते हैं, उनमें कौन कौन से स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं, उसकी बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा टॉपिक होगा आज का पादप आकारिकी, जिसको प्लांट मॉर्फोलॉजी कहा जाता है। इसमें हमको पढ़ना क्या क्या है, इसमें हमारे क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं उसकी बात करेंगे। देखिए इसमें से मैक्सिमम जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो जड़ हो गया, तना हो गया, पत्ती हो गया, पुष्प हो गया, ये सब जो बाहरी अंग हैं वो कैसे दिखाई देते हैं, उनमें कैसी संरचनाएं होती हैं, उनसे क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो आइए डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे रूट से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, पादप जड़ कोशिकाओं को भी ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, इसीलिए जड़ें से वायु ग्रहण करती हैं। फर्स्ट ऑप्शन जल से, रंध्र से, मृदा कणों के बीच वायु अवकाश से, या फिर कोशिका द्रव्य से। चलिए भाई बताएंगे। देखिए ऐसा नहीं है कि जो रूट है वो सिर्फ ये कर रही है कि वो जल को अवशोषित कर रही है और उसके बाद वो प्लांट में भेज रही है, उसका भी, उसको भी श्वसन करना है, उसको भी रेस्पिरेशन करना है। तो वो रेस्पिरेशन किससे करती है? मृदा कणों के बीच जो वायु अवकाश होते हैं उसी से वो रेस्पिरेशन करती है। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, जड़ों की जल अवशोषित करने वाली अधिचर्मी कोशिकाओं में प्रायः लंबे रोमों जैसी संरचनाएं जिनको हेयर लाइक पार्ट्स कहा जाता है, क्यों पाई जाती हैं? जैसे कि कोई जड़ है तो ये ऐसे स्ट्रक्चर, ऐसे इसमें क्या है, ये ऐसे स्ट्रक्चर इसमें डेवलप होते हैं, इसका रीजन क्या है? तो फर्स्ट ऑप्शन दिया है अवशोषण के लिए उपलब्ध सतह क्षेत्र में वृद्धि करने के लिए, प्रकाश संश्लेषण के लिए उपलब्ध सतह सतह क्षेत्र में वृद्धि करने के लिए, सॉरी सतह क्षेत्र में कमी करने के लिए, वाष्पोत्सर्जन के लिए उपलब्ध सतह क्षेत्र में वृद्धि करने के लिए, या फिर लोकोमोशन के लिए। किस लिए ये जो अवशोषित जल करने वाली जड़ें हैं उनमें हेयर लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं? तो भैया हेयर लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट इसलिए हैं क्योंकि जड़ों का काम क्या है, जलों जड़ों का काम है कि जो भी वाटर है, मिनरल्स है, उसको सॉइल से ले और पौधे के बा, बाकी जो भाग हैं उसका जो स्टेम है, लीफ है, फ्लावर है, वहां तक ये पहुंचाएं, ठीक है। तो इसमें ये सरफेस एरिया बढ़ाने का काम करते हैं। अवशोषण के लिए उपलब्ध सतह क्षेत्र में वृद्धि करने के लिए ये हेयर लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं जड़ों में, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पौधों की जड़ें ऑक्सीजन कहाँ से प्राप्त करती हैं? मिट्टी में मौजूद जल से जड़ों को ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती है। मिट्टी में कणों के बीच वायु वायु अवकाशों से या फिर रंध्रों द्वारा ली गई ऑक्सीजन जड़ों तक पहुंचती है। चलिए, किससे ये जड़ें अपना ऑक्सीजन लेती हैं? तो अभी हमने डिस्कस किया, ये किससे लेती हैं? मिट्टी के कणों के बीच में जो वायु अवकाश होते हैं उसी से ये रेस्पिरेशन करती हैं। अगला क्वेश्चन है, के अलावा निम्न सभी पादपों पौधों में झकड़ा जड़ें जिनको फाइब्रस रूट कहते हैं वो पाई जाती हैं चावल, गेहूं, चुकंदर या फिर मक्का में। इसमें से कौन सा है एक जिसमें फाइब्रस रूट नहीं होती है, बाकी तीन में फाइब्रस रूट देखने को मिलती है। चलिए, चावल, गेहूं, मक्का, इसमें ध्यान रखेंगे, इसमें प्रेजेंट होती हैं कौन सी? ट्यूबरस रूट, ठीक है, इनमें कौन सी होती है? सॉरी, फाइब्रस रूट होती है। चुकंदर में कैसी जड़ होती है बताएंगे, चुकंदर में कैसी जड़ होती है? तो चुकंदर में जो जड़ होती है उसको मूसलाधार जड़ कहा जाता है। क्लियर। बाकी तीन में क्या होती है? फाइब्रस रूट, जिसको झकड़ा जड़ें कहती हैं, वो मिलती हैं। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अंकुरण के समय बीज का कौन सा भाग जड़ का निर्माण करता है? अंकुरण, जब बीज क्या है, जब वो बीज स्टार्ट हो रहा है, उसका डेवलपमेंट होता है, बीज को आपने बो दिया, उसके बाद उसका अंकुरण हो रहा है, तो वो दो पार्ट में उसका अंकुरण होता है। देखिए, मान लीजिए ये बीज है, ठीक है, तो ये बीज क्या है, दो पार्ट में कन्वर्ट होता है। एक पार्ट होता है प्लीम्यूल और एक होता है ये वाला पार्ट कहलाता है रेडिकल। एक पहला एक पार्ट होता है रेडिकल और दूसरा पार्ट होता है, ये होता है प्लीम्यूल, ठीक। अब प्लीम्यूल वाले पार्ट से क्या होता है, देखिए इसको थोड़ा सा समझ लेंगे। प्लीम्यूल वाले पार्ट से फिर बनता है तना, जो स्टेम होता है वो किससे बनता है, प्लीम्यूल वाले पार्ट से बनता है, और रेडिकल वाले पार्ट से फिर ग्रोथ होती है रूट की। तो आर से रेडिकल और आर से रूट आप याद रखिएगा, इससे रूट डेवलप होती है। और प्लीम्यूल से वैसे इसको कंप्लीट सूट कहा जाता है, क्यों? क्योंकि जो जमीन के नीचे वाला पार्ट है उसको रूट सिस्टम कहते हैं और जमीन के ऊपर वाला पार्ट जो है उसको सूट सिस्टम कहते हैं। सूट सिस्टम में पत्तियां हो गई, स्टेम हो गया, फ्लावर हो गया, ये सारे पार्ट आते हैं, ठीक है। तो ये जमीन के ऊपर है ना, ये जमीन के ऊपर डेवलप होता है तो इसको सूट सिस्टम कहते हैं। ये सूट सिस्टम डेवलप होता है इसमें से, और इसमें क्या है, रूट सिस्टम डेवलप होता है। सूट सिस्टम में इसमें क्या क्या आता है, तो इसमें याद रखेंगे, इसमें स्टेम आ जाएगा, आल्सो लीफ भी इसी में आ जाएंगी, फ्लावर आ जाएंगे, जो भी इसमें पार्ट होंगे वो सारे के सारे इसी में आएंगे, फ्लावर आएगा इसमें, ठीक है। तो ये किस में डेवलप होते हैं, सूट सिस्टम में। रूट सिस्टम में तो रूट ही डेवलप होती है, रूट के टाइप हो जाएंगे, रूट कितने फिर आगे चल के प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी रूट में डिवाइड हो रही हैं, तो वो सारी की सारी फिर कहलाएंगी कि वो जड़ों में, सॉरी वो क्या है, वो किसके पार्ट होंगे, वो रूट सिस्टम के ही पार्ट होंगे।
चलिए, अंकुरण के समय बीज का कौन सा भाग जड़ का निर्माण करता है? बीज पत्र करता है, मूलांकुर करता है, प्रांकुर करता है या फिर दलपुंज करता है? अच्छा क्वेश्चन है। अंकुरण के समय बीज का कौन सा भाग जड़ का निर्माण करता है? तो इसको कहा जाता है, इसको कहते हैं मूलांकुर। क्या कहा जाता है? रेडिकल को मूलांकुर कहा जाता है। ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, बाकी दूसरा पार्ट होता है प्लीम्यूल, जिससे सूट सिस्टम डेवलप होता है। जड़ों की कोशिकाओं में लंबे रोमों जैसे भाग को क्या कहते हैं? जड़ों की कोशिकाएं, ये कोई जड़ है तो उसमें फिर ऐसे हेयर लाइक ऐसे स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं। ये हेयर लाइक स्ट्रक्चर क्या कहलाते हैं? रूट नेल्स कहलाते हैं, रूट हेयर हैं, रूट विली हैं या फिर रूट ट्रैक ट्रैकाइड्स कहलाते हैं। तो इनको क्या कहते हैं? इनको रूट हेयर कहा जाता है। और ये इसलिए होते हैं ताकि सरफेस एरिया यहाँ का बढ़ जाए और जो एब्जॉर्प्शन है वाटर का वो अच्छे से हो पाए। ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी पौधे के वानस्पतिक भाग हैं, मतलब कि हम बात कर रहे हैं, एक तो होते हैं वेजिटेटिव पार्ट। देखिए दो पार्ट होते हैं किसी भी पौधे के, एक होते हैं वेजिटेटिव वेजिटेटिव पार्ट और दूसरा होता है उसका सेक्सुअल पार्ट। ठीक है, जब यहाँ पर याद रखेंगे कि किसी भी पौधे में जब वेजिटेटिव पार्ट ग्रोथ हो जाती है पूरी तरह से तो उसके बाद फिर सेक्सुअल पार्ट की ग्रोथ होती है। वेजिटेटिव पार्ट में क्या क्या आता है? तो इसमें आता है root stem and leaf, root stem and leaf, ठीक है, और सेक्सुअल पार्ट कहलाता है फ्लावर। किसी भी पौधे का जो सेक्सुअल पार्ट है वो फ्लावर कहलाता है। तो इसमें आप बताइए कौन से वानस्पतिक भाग हैं, तो ऑप्शन ए के साथ जाएंगे। वेजिटेटिव पार्ट है रूट, स्टेम और लीफ। ये किसी भी प्लांट में सबसे पहले ग्रोथ भी इन्हीं की होती है। जैसे कि कोई बीज अंकुरण हो रहा है तो सबसे पहले उसका प्लूम्यूल बनेगा, उसका रेडिकल बनेगा, रेडिकल से रूट की ग्रोथ होगी और प्लूम्यूल से सूट की ग्रोथ होगी। सूट में सबसे पहले तना ग्रोथ करेगा, उसके बाद तना बढ़ेगा तो फिर पत्तियां निकलेंगी, पत्तियों से फिर क्या होगा आगे चलकर तो पूरी तरह से जब वेजिटेटिव ग्रोथ हो जाती है उसके बाद फिर उनमें फ्लावर लगना चालू होंगे, फ्लावर के बाद फिर उनमें फ्रूट फॉर्मेशन होगा। ठीक है, तो पहले वेजिटेटिव पार्ट की ग्रोथ होती है, उसके बाद ही सेक्सुअल पार्ट की ग्रोथ होती है। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अब जो दूसरा पार्ट आता है वो आता है स्टेम से रिलेटेड। सबसे पहला क्वेश्चन है, पादप वहन तंत्र प्लांट ट्रांसपोर्ट सिस्टम द्वारा पत्तियों और जड़ों से किन उत्पादों का परिवहन किया जाता है? फर्स्ट ऑप्शन केवल जल का, केवल कार्बोहाइड्रेट का, ऊर्जा भंडार और, और अपर, अपरिष्कृत पदार्थ का, या फिर कार्बोहाइड्रेट और खनिज का।
चलिए, प्लांट ट्रांसपोर्ट सिस्टम द्वारा किसका संवहन किया जाता है? तो इसको बहुत अच्छा क्वेश्चन है, याद रखेंगे, ऊर्जा भंडार और अपरिष्कृत पदार्थों का ट्रांसपोर्ट किया जाता है। क्लियर, ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। कुछ पौधों के तनों से एक चिपचिपा पदार्थ उत्पन्न होता है जिसका उपयोग गोंद आसंजक बनाने में किया जाता है। पौधों के लिए इस गोंद का क्या उपयोग होता है? यह जल के परिवहन में मदद करता है, यह कीट परागकणों को आकर्षित करता है, यह चपा यह उपापचय का एक अपशिष्ट उत्पाद है, या फिर इसका औषधीय महत्व है। चलिए भाई बताएंगे क्या होगा इसके लिए राइट आंसर, क्या होगा इसके लिए राइट आंसर बताएंगे फटाफट से। तो देखिए आपको पता है कि पौधों में जो गोंद निकलता है वो क्या होता है, वो आमतौर पर वो आमतौर पर पौधों में सेलुलोज के टूटने की वजह से होता है और यह इनका एक अपशिष्ट पदार्थ होता है। ठीक है, ये इनका एक अपशिष्ट पदार्थ होता है जो कि बाकी फिर लोग यूज करते हैं, बाकी फिर हमारे कह सकते हैं कॉमर्शियल यूज में भी इसका काफी ज्यादा यूज होता है। आगे बढ़ेंगे, खाना बनाने एवं स्वाद स्वाद हेतु प्रयोग किए जाने वाला अदरक एक राइजोम है, जो कि क्या है, राइजोम किसका पार्ट है? तो यह किसका मॉडिफिकेशन होता है, स्टेम मॉडिफिकेशन है। ठीक है, स्टेम मॉडिफिकेशन आप पढ़ते हो, जड़ तने का जो रूपांतरण है उसको पढ़ते हैं स्टेम मॉडिफिकेशन। इसमें देखिए क्या क्या आते हैं, तो सबसे पहले बात करेंगे, इसमें आता है ट्यूबर, उसके बाद क्या होता है, राइजोम होता है एक। ट्यूबर में एग्जाम्पल है, ये आता है पोटैटो। ठीक है, आलू जो होता है, आलू को आपको पता है यह एक तना होता है पोटैटो। राइजोम हो गया, इसको बोलते हैं अदरक, जिसको जिंजर कहा जाता है, इसको क्या कहते हैं, जिंजर, है ना। अदरक हो गया, आल्सो टर्मरिक हो गया, और एक एग्जाम्पल लिख लीजिए, ये है टर्मरिक। जो हल्दी होती है वो भी राइजोम होती है। भूमिगत जड़ा, भूमिगत तना है, जड़ है, भूमि के ऊपर एरियल तना है या फिर भूमि के ऊपर की ओर जड़ है, तो यह एक क्या है, भूमिगत तना होता है, स्टेम मॉडिफिकेशन होता है। स्टेम मॉडिफिकेशन में ट्यूबर में पोटैटो आता है और राइजोम में जिंजर हो गया, अदरक, और क्या आता है, तो अदरक की बात कर ले और उसमें भी आपको जैसे कि टर्मरिक जो वो भी राइजोम का ही पार्ट होती है। चलिए अब नेक्स्ट है, हम आलू के पौधे का कौन सा भाग खाते हैं? जड़ खाते हैं, बीज खाते हैं, फूल खाते हैं या फिर तना खाते हैं? कौन सा भाग खाते हैं? तो हम आलू के पौधे का, भैया ऑब्वियस सी बात है, ये क्या खाते हैं, यहाँ पर हम तना खाते हैं, है ना।
आलू का क्या खाते हैं, पोटैटो में क्या खाते हैं हम, तो पोटैटो में तना खाते हैं। ऑप्शन डी हो जाएगा राइट आंसर। अब बढ़ते हैं पत्ती की तरफ, जो ती-, तीसरा हमारी संरचना है लीफ। आपने जल में रियो की पत्ती, रियो लीफ की एक अस्थायी स्लाइड तैयार की है। जब आप स्लाइड कर, स्लाइड पर चीनी का प्रबल विलयन डालते हैं तो उसमें क्या परिवर्तन दिखाई देता है? रियो लीफ का आप प्रैक्टिकल कर रहे हो और रियो लीफ में आपसे पूछा है कि चीनी का प्रबल विलयन आप उसमें डाल रहे हो तो उस पत्ती में क्या डिफरेंस देखने को मिलेंगे। सबसे पहला दिया है कोई बदलाव नहीं दिखाई देगा। बी ऑप्शन को, कोशिकाएं जल का उत्सर्जन करेंगी जिसकी वजह से कोशिका के अंदर मौजूद सामग्री सिकुड़ कर कोशिका भित्ति से दूर हो जाएगी। कुछ, कुछ कोशिकाएं जल का अवशोषण करेंगी और अन्य कोशिकाएं जल का उत्सर्जन करेंगी। एंड डी ऑप्शन है पत्ती की कोशिकाएं जल का अवशोषण करेंगी और फूल जाएंगी। चलिए बताएंगे क्या होगा इसके लिए राइट आंसर। तो इसके लिए यदि आप क्या करते हो, यदि आप स्लाइड पर चीनी का प्रबल विलयन डालते हो तो उसमें जो कोशिकाएं हैं वो जल का उत्सर्जन करेंगी जिसकी वजह से कोशिका के अंदर मौजूद सामग्री सिकुड़ कर कोशिका भित्ति से दूर हो जाएगी। इसको बाह्य प्रसरण कहा जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन बी के साथ जाएंगे राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है के पौधे की पत्तियों में मेथ, मेथेनोइक एसिड होता है। किसके पौधे की पत्तियों में मेथेनोइक एसिड होता है? इमली के पौधे की पत्तियों में, संतरे में, टमाटर में या फिर बिच्छू बिच्छू बूटी, सॉरी बिच्छू बूटी में। चलिए बताएंगे क्या होगा इसके लिए राइट आंसर। चलिए बताएंगे। तो इसको बिच्छू बूटी कहा जाता है और इसमें क्या होता है, इसमें मेथेनोइक एसिड होता है। इस मेथेनोइक एसिड की वजह से ही क्या होता है, अच्छा ये बिच्छू बूटी होता क्या है, ये जंगलों में उगता है, क्लियर, जंगलों में उगता है और इसकी जो पत्ती होती है वो नुकीली होती है, सुई के समान उसमें संरचनाएं देखने को मिलती हैं और वो जब चुभ जाती है तो उससे बहुत ज्यादा दर्द होता है और ये दर्द ऐसा होता है जैसे बिच्छू ने डंक मारा हो। क्यों? क्योंकि इसमें मेथेनोइक एसिड होता है, इसी वजह से ये काफी पेनफुल होता है। और ये कहा जाता है कि जो बिच्छू बूटी होती है उसी के पास फिर इसका दर्द निदारक भी, जो अब भाई दर्द ये दे रहा है तो उसका कोई इलाज भी चाहिए ना, तो उसी के आसपास कोई चिलमोड़ा नाम का पौधा उगता है, उसको लेके उसकी पत्ती को उस जहां पर ये बिच्छू बूटी लगी है उस पौधे उस सॉरी चिलमोड़ा के पत्ती को लेके उस पर रगड़ो, तो जिसकी वजह से ये मेथेनोइक एसिड का जो रिएक्शन है वो एक्शन है वो कम हो जाता है। क्लियर, तो ये याद रखेंगे।
चलिए आगे बढ़ेंगे। एक पत्ती की अनुप्रस्थ काट के निम्नांकित चित्र का अध्ययन करें और बताएं कि कौन सा विकल्प इसके सही अक्षरांकन को दर्शाता है। चलिए यहाँ पर एक फिगर दिया हो रहा है, I don't know कि आप लोग को विजिबल है कि नहीं है। यदि विजिबल है तो प्लीज आप लोग देख के बताइए और इसमें बताइए कि क्या होगा राइट आंसर। चलिए इसमें क्या है, ए बी सी डी चार ऑप्शन दिए हैं। अब चार में आपको बताना है कि कौन सा पार्ट किसका है। तो देखिए सबसे पहला दिया है, इसको क्या करते हैं थोड़ा सा हम देखने की कोशिश करते हैं। ये है ए वाला पार्ट, ठीक है। उसके बाद ये बी वाला पार्ट दिया है, यहाँ पर ये सी दिया है, ये वाला पार्ट, ठीक, ये सी हो गया, ये खाली अवकाश ई है, डी है और ये ई है। तो सबसे पहले अगर बात करते हो जो ए दिया है इसको क्या बोलते हैं, इसको इपिडर्मिस कहा जाएगा, ऊपरी अधिचर्म कहा जाता है। ये क्या कहलाएगा, ये इपिडर्मिस हो जाएगा इसका, ठीक है, क्या कहलाएगा ये इपिडर्मिस। और उसके बाद ये बी वाला क्या है, इसको बोलते हैं निचली बाह्य त्वचा। नीचे से जो बाह्य त्वचा दिखाई देती है वो हो जाएगी निचली बाह्य त्वचा। सी में क्या है, यहाँ पर ये सेकंड, ये सी क्या है, इनको बोलते हैं रक्षक कोशिकाएं, क्लियर। डी में यहाँ पर ये वायु के लिए स्पेस है, खाली स्पेस है। और ई वाला कौन सा पार्ट है, ये कहलाएंगे क्लोरोफिल है, ये ये क्या कहलाएंगे, ये प्रेजेंट है क्लोरोफिल, जिनको क्या कहते हैं, हरित लवक कहा जाता है, है ना। तो चलिए इसको आप ए बी सी डी क्या आ जाएगा, ए में ऊपरी अधिचर्म आ जाएगा, किसमें है, ए में ऊपरी अधिचर्म, तीन ऑप्शन में दिया है, ठीक है, इसमें दिया है, इसमें और इसमें। बी में क्या आ जाएगा, बी में निचली बाह्य त्वचा, यहाँ पर लिखेंगे, ये क्या कहलाएगी, ये है निचली बाह्य त्वचा है, निचली बाह्य त्वचा, ठीक है, एंडोडर सॉरी इसको कहेंगे एंडोडर्मिस कह सकते हैं, ठीक, इसको क्या कहेंगे, निचली बाह्य त्वचा। उसके बाद सी में रक्षक कोशिकाएं, ऑप्शन सी में रक्षक कोशिकाएं, डी में क्या है, ये वायु अवकाश है, और ई में क्या है, हरित लवक है। ऑप्शन सी इसमें राइट मैच कर रहा है। ये जो सेक्शन दिया है उसमें आपको मैच करना था कि किसके लिए कौन सा ऑप्शन सही है, ठीक, तो इसमें मैच कर लीजिए, क्या हो जाएगा राइट ऑप्शन, ऑप्शन सी सही जा रहा है। चलिए बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से गलत कथन चुने। पत्तियों में कोशिकाओं की ऊपरी और निचली परत आंतरिक भागों की रक्षा करती है, पानी की मात्रा को नियंत्रित करती है, भोजन का संश्लेषण करती है या फिर गैसों का आदान प्रदान करती है। चलिए बताएंगे पौधों का कौन सा हिस्सा गैसों के आदान प्रदान में सहयोग करता है, पहली बात तो ये, और आपने कुछ सॉरी ये क्वेश्चन आपका है, निम्नलिखित में से गलत कथन को चुनिए। पत्तियों में कोशिकाओं की ऊपरी और निचली परत क्या करती है? तो पत्तियों में कोशिकाओं की ऊपरी ऊपरी और निचली परत भोजन का संश्लेषण करती है, फूड फॉर्मेशन में हेल्प करती है। किसमें हेल्प करती है? फूड फॉर्मेशन में, है ना, फोटोसिंथेसिस में हेल्प करती है, जिसकी वजह से खाना बनता है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पत्तियों में ही देखने को मिलती है, इसी वजह से इनको क्या कहा जाता है, kitchen of the plant body कहते हैं। जैसे कि हमारे घरों में अलग अलग कंपार्टमेंट होते हैं ना, किचन कौन सा है, स्टोर रूम कौन सा है, वैसे ही प्लांट में भी, उनकी शरीर में भी ऐसा ही होता है कि कौन सा पार्ट किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। जो जड़ होती है वो वाटर को ट्रांसपोर्ट करेंगी, मिनरल्स को ट्रांसपोर्ट करेंगी, ठीक है। तना क्या करेगा, उनमें जो संवहन बंडल है वो एक जगह से दूसरे जगह उनको ट्रांसफर करेंगे, वाटर को, मिनरल को, फूड को स्टोर करने का काम करते हैं। आल्सो पत्तियां क्या होती हैं, तो पत्तियों में फूड फॉर्मेशन देखने को मिलता है, उनमें खाना बनता है, किचन वाला पार्ट उनमें देखने को मिलता है, इसीलिए उनको kitchen of the plant body कहा जाता है। क्यों? क्योंकि किचन का काम वही करती हैं। पौधों का कौन सा हिस्सा गैसों के आदान प्रदान में सहयोग करता है? जड़, तना, पत्ती, जड़, तना, पत्ती या फिर कलियां। पौधों का कौन सा हिस्सा गैसों के आदान प्रदान में सहयोग करता है? तो इसमें कौन सी हैं? तो भैया आदान प्रदान की बात कर रहे हैं, गैसों का आदान प्रदान या फिर प्रकाश संश्लेषण कहाँ पर हो रहा है, फोटोसिंथेसिस कहाँ पर हो रही है, रेस्पिरेशन कहाँ पर हो रहा है, तो ये पत्तियों में देखने को मिलता है, लीफ में देखने को मिलता है। ठीक, अगला क्वेश्चन देखेंगे, रंध्र स्थित होते हैं लाल रक्त कोशिकाओं में, क्लोरोफिल में, उदर या आमाशय में या फिर पत्तों में। रंध्र कहाँ पर स्थित होते हैं? स्टोमेटा इनको बोलते हैं। क्या बोलते हैं? तो इनको स्टोमेटा कहा जाता है। और ये कहाँ पर स्थित होते हैं? तो यह लीफ में देखने को मिलते हैं, लीफ की सरफेस में देखने को मिलते हैं। इन्हीं स्टोमेटा की प्रेजेंस की वजह से यहाँ पर फोटोसिंथेसिस देखने को मिलता है। क्लियर? चलिए अब आते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक में। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा पुष्प, जिसको आप फ्लावर कहते हैं। इनमें से कौन सा पुष्प के नर जनन अंग का घटक नहीं है? नर जनन अंग में क्या होता है, कौन कौन से घटक होते हैं? देखिए यहाँ पर बात हो रही है एंड्रोसियम की, ठीक है, किसकी बात हो रही है? एंड्रोसियम की। अब इसमें आपको बताना है कि कौन सा एक पार्ट नहीं है। पराग कोश नहीं है, वर्तिका नहीं है, तंतु नहीं है या फिर पराग नहीं है। बताएंगे कौन सा एक इसमें राइट आंसर होगा। तो देखिए एंड्रोसियम का जो मैंने बताया ये मेल पार्ट होता है, मेल पार्ट है फ्लावर का। इसके जो यूनिट है वो क्या कहलाती है, इसकी यूनिट क्या है? तो इसकी यूनिट कहलाती है स्टेमन।
ठीक, इसकी यूनिट क्या है, स्टेमिन कहलाती है। एक एंड्रोसियम को आप तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हो। इसका स्ट्रक्चर अगर देखें तो इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, ऐसा होता है, तीन, वैसे दो ही पार्ट होते हैं इसके जनरली, ठीक है। इसको क्या कहते हैं, ऐसे स्ट्रक्चर में दिखाई देता है, ये होता है और ये होता है। ये क्या कहलाता है, ये फिलामेंट कहलाता है, तंतु कहलाता है, ठीक है, फिलामेंट। और ये कहलाता है एंथर। और इस एंथर में क्या होता है, जो पराग होते हैं वो यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो पराग कोश जिसको एंथर कहते हैं, तंतु हो गया जिसको फिलामेंट कहते हैं, इसी पराग कोश में ये पराग देखने को मिलते हैं। ये वर्तिका किसका पार्ट है, तो ये पार्ट है ओवरी का, ठीक है, जिसको आप गाइनोसियम बोलते हैं। तो इसमें क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा right answer. Clear, option B हो जाएगा राइट आंसर। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा पुष्प का मादा जनन अंग है। अब बात करते हैं गाइनोसियम की। गाइनोसियम जिसको क्या कहते हैं, ये फीमेल फ्लावर, फीमेल पार्ट है फ्लावर का, फीमेल पार्ट है फ्लावर का, ठीक। इसकी जो यूनिट होती है वो कौन सी होती है, तो देखिए इसकी यूनिट कहलाती है कार्पल, इसको कहते हैं कार्पल। यूनिट क्या है इसकी, कार्पल होती है। इसको हम तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं। इसका स्ट्रक्चर की अगर बात करें तो इसका स्ट्रक्चर जनरली ऐसा होता है, ठीक है, ये ऐसा होता है। ये स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी तीन पार्ट में डिवाइड होती है। इसको क्या करते हैं, ये ऐसे करके बना होता है कुछ, ठीक है। फिगर सही से नहीं बन रहा है, कोई बात नहीं, समझेंगे, बस हमको समझने से मतलब है। फिगर हम नहीं भी बनाएंगे अच्छे से तो चलेगा, ठीक है, लेकिन हमको समझ में आना चाहिए, ऐसा समझ लीजिए, ठीक है। ये वाला पार्ट क्या होता है, उभरा हुआ होता है थोड़ा सा, और फिर ये पार्ट होता है ऐसा दिखाई देता है, तो इसको बोलते हैं स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी, ठीक। ये क्या है, ये स्टिग्मा कहलाता है, ये वाला पार्ट स्टाइल कहलाता है, और ये वाला पार्ट क्या होता है, ये ओवरी होता है, ठीक। तो ये तीन पार्ट होते हैं। स्त्री केसर बोलते हैं, पंखुड़ी, पुंकेसर या फिर बाह्य दल। चलिए बताएंगे इनमें से कौन सा राइट आंसर हो जाएगा। इनमें से कौन सा मादा जनन अंग में नहीं आता है? सॉरी, इसमें पूछा था आपसे कि इनमें से कौन सा मादा जनन अंग है, गाइनोसियम, तो इसको स्त्री केसर कहा जाता है। पंखुड़ी क्या है, इसको कोरोला कहते हैं, जो कि कलरफुल होते हैं और इसको कोरोला कहते हैं, ठीक है। पुंकेसर जिसको एंड्रोसियम कहते हैं, बाह्य दल इसको कैलेक्स कहते हैं, सबसे ऊपर वाला जो ग्रीन कलर का होता है वो बाह्य दल कहलाता है। बाकी ओवरी गाइनोसियम के तीन पार्ट होते हैं, स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी, ये तीन पार्ट में डिवाइड होता है। कार्पल इसकी यूनिट होती है, क्लियर।
चलिए आगे बढ़ते हैं। पुष्प का इनमें से कौन सा भाग निषेचन के बाद फल के रूप में विकसित होता है? स्त्री केसर, बीजांड, पंखुड़ी या फिर अंडाशय। किसकी बात हो रही है? फल के रूप में। तो मैंने बताया ओव्यूल डेवलप होता है किसमें? ये सीड में डेवलप होता है। और ओवरी डेवलप होती है किसमें? तो ये फ्रूट में डेवलप होती है, ठीक है, ओवरी फ्रूट में डेवलप होती है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एक पुष्प के प्रजनन अंग होते हैं। प्रजनन अंग मतलब कि सेक्सुअल पार्ट कौन कौन से होते हैं? फूल में जो सेक्सुअल पार्ट होते हैं उनको कहते हैं एंड्रोसियम और गाइनोसियम। एंड्रोसियम और गाइनोसियम क्या है? एंड्रोसियम और गाइनोसियम। एंड्रोसियम क्या है? मेल पार्ट है, मेल पार्ट होता है किसी भी फ्लावर का, और गाइनोसियम क्या है? ये फीमेल पार्ट होता है किसी भी फ्लावर का, ठीक है। तो यही दोनों सेक्सुअल पार्ट कहलाते हैं। ये कौन से हैं? तो ये कहलाते हैं sexual, sexual part of flower. Important है, याद रखेंगे, ठीक है। तो इसको हिंदी में पुंकेसर और स्त्री केसर कहा जाता है। ऑप्शन डी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निषेचन के बाद पुष्प के इन अंगों पुंकेसर, वर्तिका, वर्तिकाग्र दल और बाह्य दल का क्या होता है? चलिए फर्स्ट ऑप्शन दिया है बाह्य दल के अलावा, फर्स्ट ऑप्शन दिया है बाह्य दल के अलावा वो झड़ जाते हैं जो कुछ पौधों में स्थायी हो सकता है। बी ऑप्शन पुंकेसर दल और बाह्य दल के अलावा वर्तिकाग्र वर्तिका झड़ जाते हैं। सी ऑप्शन है कुछ पौधों में दल और बाह्य दल के अलावा वर्तिकाग्र वर्तिका पुंकेसर झड़ जाते हैं। एंड डी ऑप्शन है अधिकांश पौधों में बाह्य दल के झड़ जाने के अलावा सभी स्थायी होते हैं। इसमें ऑप्शन ए हो जाएगा बाह्य दल के अलावा वे सब झड़ जाते हैं, वे झड़ जाते हैं जो कुछ पौधों में स्थायी हो जाता है। क्लियर, ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, फूल के किन जनन भागों में जनन कोशिकाएं होती हैं? पराग दल और वर्तिका में पराग कोश और बाह्य दल में पराग कोश और पुंकेसर में, या फिर पुंकेसर और स्त्रीकेसर में। बताएंगे फूल के किन जनन भागों में। तो फ्लावर के पुंकेसर जिसको स्टेमिन कहते हैं और स्त्री केसर जिसको पिस्टल कहते हैं, इनमें ये देखने को मिलता है। ऑप्शन डी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित के लिए सही लेवल की पहचान कीजिए। ये अगेन ओवरी का, सॉरी गाइनोसियम का स्ट्रक्चर है, तो बताना है कि क्या होगा इसके लिए राइट आंसर। चलिए क्या होगा इसके लिए right answer, stigma, style and ovary बताना है आपको, ठीक है। तो ये वाला सी वाला पार्ट क्या है, देखिए ये सी वाला पार्ट कहलाता है ओवरी, ये है स्टिग्मा।
और सॉरी ये स्टिग्मा नहीं है, ये है स्टाइल और ये स्टिग्मा कहलाता है, स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी। तो सी के लिए आप लगाओगे अंडाशय, बी के लिए तंतु लगाएंगे और ए के लिए परागकोश लगाएंगे। ऑप्शन डी हो जाएगा right answer. Clear, option D is the right match. ये किसका पार्ट है? तो ये तीनों क्या है, ये गाइनोसियम के पार्ट होते हैं, जिसको आप female part of the flower कहा जाता है। ठीक ठीक, गाइनोसियम के पार्ट हैं। ऑप्शन ऑप्शन किसके साथ जाएंगे, एक मिनट, ऑप्शन किसके साथ जाएंगे, पराग कोश नहीं होगा इसमें, सॉरी, इसमें क्या है, वर्तिका, वर्तिकाग्र और अंडाशय, मैं गलत बोल गई। ऑप्शन ए, ऑप्शन बी हो जाएगा। ए के लिए इसको वर्तिकाग्र बोलते हैं, जिसको स्टिग्मा कहते हैं, वर्तिका बोला जाता है, इसको स्टाइल कहते हैं, और अंडाशय जिसको ओवरी कहते हैं। ऑप्शन बी के साथ जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, फूलों के अंडाशय के अंदर छोटे मनके जैसी संरचना को क्या कहा जाता है? मनके जैसी संरचना पुष्प, केसर, बाह्यदल, बीजांड या फिर पंखुड़ी कहलाती है। मनके जैसी संरचना को क्या कहा जाता है? इसको बीजांड कहा जाता है, जिसको ओव्यूल कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? ओव्यूल कहते हैं। ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, फूल का एक मादा प्रजनन अंग है, पंखुड़ी, पुंकेसर, बाह्यदल या फिर स्त्री केसर। इसमें आपको पता ही चल रहा होगा कौन सा एक मादा अंग है, तो इसमें ऑप्शन डी हो जाएगा। इसे अंडप कहा जाता है, स्त्री केसर, ठीक है, पिस्टल कहा जाता है हिंदी में, सॉरी इंग्लिश में। अंडप का एक भाग नहीं है, अंडप का एक भाग नहीं है, वर्तिकाग्र, अंडाशय और स्टाइल, इसमें पुंकेसर नहीं आता है, स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी इसमें आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा फसली पौधों के लिए प्रयुक्त सूक्ष्म पोषक तत्व है? पोटेशियम है, कैल्शियम है, मैग्नीशियम है या फिर आयरन है? चलिए भाई फटाफट से बताएंगे क्या होगा राइट आंसर। निम्नलिखित में से कौन सा फसली पौधों के लिए प्रयुक्त सूक्ष्म पोषक तत्व है? तो इसमें आयरन है, ऑप्शन डी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, ये पुंकेसर के भाग है परागकोश और अंडाशय, परागकोश और पुतंतु, परागकोश और वर्तिकाग्र या फिर परागकोश और वर्तिका। तो इसमें क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा, है ना, परागकोश और पुतंतु, जिसको एंथर एंड एंथर और फिलामेंट कहते हैं। ये क्या होता है? ये एंथर कहलाता है, जिसमें क्या है, जिसमें मेल पार्ट डेवलप होता है और ये फिलामेंट कहलाता है। ये क्या होता है? ये फिलामेंट कहलाता है। तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा, परागकोश और पुतंतु, जिसको बोलते हैं पुतंतु बोलते हैं फिलामेंट को, और एंथर को क्या बोला जाता है? इसको परागकोश कहा जाता है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। एक लिंगी पौधे, एक लिंगी पुष्प होता है पपीता, सरसों, गुड़हल या फिर सूरजमुखी। एक लिंगी पुष्प होता है पपीता, सरसों, गुड़हल और सूरजमुखी। ये कैसे होते हैं? ये बाइसेक्सुअल फ्लावर में आते हैं। क्लियर? पपीता यूनिसेक्सुअल फ्लावर होता है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, को उभयलिंगी पुष्प के रूप में जाना जाता है? पपीता, तरबूज, खीरा या फिर सरसों। उभयलिंगी पुष्प के रूप में किसको जाना जाता है? तो इसको ऑप्शन डी लगाएंगे, सरसों को उभयलिंगी पुष्प के रूप में जाना जाता है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एक उभयलिंगी पुष्प होता है, अगेन क्या हो जाएगा? सरसों हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, फूल के नर प्रजनन भागों को कहा जाता है। फूल में जो फ्लावर में मेल पार्ट होते हैं उनको क्या कहते हैं? अंडप कहते हैं, पुंकेसर कहते हैं, बाह्य दल पुंज कहते हैं या फिर बाह्य दल कहते हैं। तो भैया इनको क्या कहते हैं? इनको कहा जाता है पुंकेसर, जिनको नर प्रजनन तंत्र कहा जाता है, नर प्रजनन अंग कहा जाता है, एंड्रोसियम कहा जाता है। क्लियर? ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फूल के हिस्से जिस आधार पर उपस्थित होते हैं उसे क्या कहा जाता है? फूल के हिस्से, ये एक ऐसे उभरे हुए पार्ट पर ऐसे क्या होते हैं? ये कैलेक्स होता है, ये कोरोला ऐसे डेवलप होता है, उसके बाद ये एंड्रोसियम ऐसे होता है, ठीक है, ये एंड्रोसियम ऐसे होगा और यहाँ पर फिर ऐसे क्या होगा, ये ऐसे गाइनोसियम डेवलप होता है। तो ये क्या कहलाता है, किसमें होता है? बाह्य दलपुंज में होता है, पुष्पासन में होता है, बीजांड, बीजांडासन में होता है या फिर अंडवाहिनी में होता है। तो ध्यान रखेंगे यह एक फूला हुआ भाग होता है जिसको क्या कहते हैं, पुष्पासन कहा जाता है। इसको इंग्लिश में थैलेमस कहते हैं, इसको थैलेमस कहा जाता है। ठीक है, कौन सा पार्ट कहलाता है? तो ये कहलाता है थैलेमस। ये वाला भाग क्या कहलाता है? ये है थैलेमस। इसको पुष्पासन कहा जाता है, जिसमें फ्लावर के सारे के सारे पार्ट अरेंज होते हैं। अगला क्वेश्चन है, परागकण किसमें पाए जाते हैं? वर्तिकाग्र में, बीजांड में, परागकोश में या फिर पुष्प गुहा में? परागकण किसमें देखने को मिलते हैं? चलिए बताएंगे। तो आपको पता है परागकण भैया कहाँ पर, पराग कहाँ पर देखने को मिलते हैं? परागकोश में, है ना। ऑप्शन सी हो जाएगा, एंथर में डेवलप होते हैं ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इनमें से कौन सा उभयलिंगी पुष्प है? ये है सरसों, ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन पुष्प के मध्य में स्थित होता है? पेटल, सेपल, कार्पेल एंड पुमंग। देखिए यहाँ पर तीन ऑप्शन आपको इंग्लिश में दिया है, एक दिया है जनरली हिंदी में। तो चलिए निम्नलिखित में से कौन पुष्प के मध्य में स्थित होता है? मध्य में मतलब कि बीच में होगा, ये होता है कार्पल, ठीक है। कौन होता है कार्पल, जिसको कहा जाता है गाइनोसियम। किसकी यूनिट है? ये है गाइनोसियम की यूनिट, गाइनोसियम की यूनिट है, ठीक। गाइनोसियम जो कि फीमेल वाला पार्ट होता है, फीमेल वाला पार्ट ओवरी ऐसे बीच में होता है। ये क्या होता है, देखिए ये आपने पढ़ा ना, जैसे कि ये क्या है, थैलेमस वाला पार्ट होता है, ये थैलेमस वाला पार्ट ऐसे डेवलप होता है, तो इसमें ऐसे ओवरी यहाँ पर अटैच होती है, ये एंड्रोसियम यहाँ से लगे होते हैं, एंड्रोसियम यहाँ लगे होते हैं, बाकी क्या है ये ऐसे कोरोला वाला पार्ट यहाँ पर ऐसे डेवलप होता है और ये कैलेक्स यहाँ पर नीचे लगे होते हैं, ये थैलेमस वाले पार्ट से। मध्य में क्या होता है, यहाँ पर ये ओवरी डेवलप होती है जिसकी यूनिट क्या है, कार्पल है। ऑप्शन सी हो जाएगा, गाइनोसियम बीच में डेवलप होता है। क्लियर। चलिए आगे बढ़ेंगे। एक फूल के प्रजनन का भाग कौन सा है? पुंकेसर और कार्पेल्स, कैलिक्स और कार्पेल्स, कैलिक्स एंड कोरोला, या फिर कोरोला एंड पुंकेसर। तो देखिए यहाँ पर अगेन वही कार्पल और स्टेमिन अगर आपको पता है ऑप्शन ए हो जाएगा। पुंकेसर और कार्पल क्या है, कार्पल की यूनिट, सॉरी कार्पल किसकी यूनिट है, तो ये आपको पता है कार्पल यूनिट है गाइनोसियम की, ऑप्शन ए के साथ जाएंगे। और एंड्रोसियम की जो यूनिट होती है वो कहलाती है स्टेमिन। क्लियर, तो ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रजनन के लिए फूलों में आवश्यक अंग कौन सा है? फर्स्ट ऑप्शन बाह्य दल और पुंकेसर, पुंकेसर और स्त्री केसर, बाह्य दल और पंखुड़ियां, या फिर पंखुड़ियां और स्त्री केसर। प्रजनन के लिए भैया बात सीधे सीधे से हो रही है, कौन सी आवश्यक अंग है, तो वो है आवश्यक अंग, या फिर सीधे सीधे बात कर लें कि नेसेसरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन कौन कौन से हैं, वो स्टेमिन और पिस्टल होते हैं, जिसको आप एंड्रोसियम और गाइनोसियम कह सकते हो, वो नेसेसरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स में आते हैं। दो जो पार्ट होते हैं सेपल और पेटल, जिसको कैलिक्स एंड कोरोला कहते हैं, वो जनरल पार्ट होते हैं। एक कंप्लीट फ्लावर में चार भाग आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो कौन से पार्ट हो जाएंगे, ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। बी क्या है यहाँ पर एकदम करेक्ट हो जाएगा। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुष्प में स्त्री केसर के शीर्ष भाग को क्या कहा जाता है? स्त्री केसर गाइनोसियम के सबसे अपर वाले पार्ट को क्या कहा जाता है, बताएंगे। पुष्प में स्त्री केसर के शीर्ष भाग को क्या कहा जाता है, तो इसको स्टिग्मा कहते हैं। बीजांड, पुंकेसर, पराग या फिर वर्तिकाग्र, ऑप्शन डी के साथ जाएंगे, इसको बोलते हैं स्टिग्मा। तीन पार्ट आप पढ़ते हो, स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी, जो कि गाइनोसियम के पार्ट होते हैं। तो सबसे बीच वाला, शीर्ष वाला जो पार्ट होता है उसको स्टिग्मा कहा जाता है।
क्लियर? चलिए अगला क्वेश्चन है, पुष्पों का मादा जनन अंग कहलाता है। मादा जनन अंग मतलब कि फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट की बात हो रही है। पुंकेसर कहलाता है, पेटल कहलाता है, सेपल कहलाता है या फिर कार्पल कहलाता है। तो ऑप्शन डी के साथ जाएंगे कार्पल। जैसा कि आपको पता है गाइनोसियम की जो यूनिट है वो कार्पल कहलाती है, एंड्रोसियम की जो यूनिट है वो स्टेमिन कहलाती है, कैलेक्स की जो कैलेक्स की जो यूनिट है वो क्या कहलाती है, वो सेपल कहलाती है, और कोरोला की जो यूनिट है वो पेटल कहलाती है। ठीक है, तो यहाँ पर आपसे मादा जनन अंग का पूछा था, तो ऑप्शन डी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों का नर प्रजनन अंग है, मतलब की बात हो रही है मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट की। वर्तिका, वर्तिकाग्र, अंडाशय या फिर पुंकेसर। ऑप्शन डी हो जाएगा। इसको क्या कहते हैं, इसको स्टेमिन कहा जाता है, जो कि यूनिट है किसकी, ये स्टेमिन कहलाता है। एंड्रोसियम की यूनिट है, एंड्रोसियम को कहा जाता है male part of the flower. ठीक है, रिप्रोडक्टिव पार्ट में दो पार्ट आप पढ़ते हो, मेल पार्ट और फीमेल पार्ट। तो एंड्रोसियम और गाइनोसियम ये दो रिप्रोडक्टिव पार्ट है जो कि नेसेसरी होते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए। क्लियर, ऑप्शन डी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भाग वानस्पतिक जनन में हिस्सा नहीं लेता है? नहीं पूछा है, नॉट पूछा है। फर्स्ट ऑप्शन है पत्ते, बी ऑप्शन जड़, सी ऑप्शन तना एंड डी ऑप्शन है फूल। चलिए बताएंगे क्या होगा इसके लिए राइट आंसर। तो देखिए इसमें बात हो रही है वानस्पतिक जनन के दो पार्ट मैंने आपको बताए, एक तो वेजिटेटिव पार्ट हो गया और दूसरा हो गया रिप्रोडक्टिव पार्ट। ठीक है, वेजिटेटिव पार्ट में कौन कौन से पार्ट आते हैं, देखिए पहला तो हो गया वेजिटेटिव, वेजिटेटिव पार्ट। ठीक, अब इसमें आपने पढ़ा कि वेजिटेटिव पार्ट की जो ग्रोथ होती है वो सबसे पहले होती है, जिसमें आप पढ़ते हो रूट, स्टेम एंड लीफ। इसमें क्या क्या पढ़ते हैं, तो रूट, स्टेम एंड लीफ पढ़ते हैं, जो कि वेजिटेटिव पार्ट के वेजिटेटिव पार्ट की ग्रोथ में सबसे पहले आते हैं। दूसरा जो आता है वो आता है सेक्सुअल पार्ट, सेक्सुअल पार्ट। ठीक, अब सेक्सुअल पार्ट में कौन कौन से आते हैं, तो इसमें आप पढ़ते हो फ्लावर। फ्लावर क्या है, जो पुष्प होता है वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में पार्टिसिपेट करता है, जो नेसेसरी होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए। और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में पार्टिसिपेट करने में, करने में भी फ्लावर के जो पार्ट होते हैं वो मेल फ्लावर और फीमेल फ्लावर जो पार्ट होते हैं वो कहलाते हैं, जिनको एंड्रोसियम और गाइनोसियम कहा जाता है। क्लियर? तो वेजिटेटिव पार्ट आपसे पूछा था, यहाँ पर पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा भाग वानस्पतिक जनन में हिस्सा नहीं लेता है। भैया बात हो रही है कि वेजिटेटिव पार्ट का कौन सा एक पार्ट नहीं है। पत्ते बिल्कुल है, लीफ की बात कर रहे हैं ये है, जड़ हो जाएगा, तना हो जाएगा, फूल किस में आता है, ये सब फल और बीज। ठीक है, जो फ्रूट और सीड से क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनकी बात कर लेते हैं।
पहला क्वेश्चन है इसमें, निम्न में से कौन बीज अंकुरण के दौरान आगामी प्ररोह में विकसित होते हैं? इसमें बताना है कि कौन सबसे पहले, जब क्या हो रहा है, बीज का अंकुरण हो रहा है तो सबसे पहले वो निकलते हैं। फर्स्ट ऑप्शन दिया है मूलांकुर, बी ऑप्शन है प्रांकुर, सी ऑप्शन बीज पत्र या फिर युग्मज। चलिए बताएंगे, ये क्वेश्चन पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। निम्न में कौन बीज अंकुरण के दौरान आगामी प्ररोह में विकसित होते हैं? तो आपको पता है जब स्टार्टिंग होती है सीड डेवलपमेंट की, या जब कहते हैं कि बीज को बीज को आप क्या कर रहे हो, सॉइल में डाल दी, उसके बाद जो उसका फॉर्मेशन होता है, तो ये दो पार्ट में आपने देखा है, दो पार्ट में क्या होता है, बीज अंकुरित होता है, है ना। ये दो पार्ट देखिए कौन कौन से होते हैं, एक तो होता है रेडिकल वाला पार्ट और दूसरा होता है प्लिम्यूल वाला पार्ट। ठीक, रेडिकल वाले पार्ट से क्या होता है, इससे डेवलप होता है रूट सिस्टम। रेडिकल, are से रेडिकल और आर से रूट सिस्टम याद कर सकते हैं, रूट सिस्टम इससे डेवलप होता है। और प्लिम्यूल वाले पार्ट से कंप्लीट सूट सिस्टम डेवलप होता है। यहां से क्या डेवलप होता है, सूट सिस्टम। ठीक, तो रूट सिस्टम और सूट सिस्टम में क्या अंतर है? रूट सिस्टम वो वो पार्ट होता है जो जमीन के सॉइल के अंदर हो, अंदर होता है। ठीक है, अब रूट सिस्टम में आपकी आती है प्राइमरी रूट आती है, टर्सरी रूट, सेकेंडरी रूट, ये सारी की सारी इसी में आएंगी। प्लिम्यूल वाला पार्ट क्या होता है, जिससे सूट सिस्टम डेवलप होता है, तो सॉइल के ऊपर जो भी पार्ट होता है उसको कंप्लीट रूप से सूट कहा जाता है। उसमें तना भी होता है, उसमें पत्तियां भी होती हैं, तो वो कंप्लीट क्या कहलाएगा, वो सूट सिस्टम कहलाएगा। इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन बी, प्रांकुर बोलते हैं इसको हिंदी में, क्या कहा जाता है, प्रांकुर। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बीज के तीन भाग होते हैं, बीज के तीन भाग होते हैं। सबसे पहला है बीज पत्र, युग्मनज एंड और प्रांकुर। बी ऑप्शन है बीज पत्र, मूलांकुर और प्रांकुर। सी ऑप्शन है बीज पत्र, भ्रूण और प्रांकुर एंड डी ऑप्शन है बीज पत्र, युग्मनज एंड मूलांकुर। चलिए बताएंगे क्या होगा इसके लिए राइट आंसर। बीज के कौन कौन से तीन पार्ट हैं? तो बीज के तीन पार्ट होते हैं, एक तो बीज पत्र होता है, दूसरा मूलांकुर होता है और तीसरा क्या होता है, प्रांकुर होता है। बीज पत्र जिसको आप कहते हो कि ऊपर से जो कोट होता है, सीड में जो कोट होता है उसको बीज पत्र कहते हैं। उसके बाद रेडिकल वाला पार्ट हो गया और प्लिम्यूल वाला पार्ट हो गया। ठीक है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, पौधे भविष्य के लिए खाद्य को बीज के रूप में संग्रहित करते हैं। किसके रूप में संग्रहित करते हैं? प्लिम्यूल के फॉर्म में, रेडिकल के फॉर्म में, कॉटिलिडॉन के फॉर्म में या फिर भ्रूण के फॉर्म में। देखिए यहाँ पर इंग्लिश ही दिया है, पौधे भविष्य के लिए खाद्य को बीज के किस पार्ट में संग्रहित करते हैं? तो ये होते हैं कॉटिलिडांस में। कॉटिलिडांस आप पढ़ते हो ना, मोनोकॉट सिंगल, मोनोकॉट में क्या होता है, सिंगल कॉटिलिडांस होता है, डाइकॉट में डबल कॉटिलिडांस देखने को मिलते हैं। तो कॉटिलिडांस क्या होते हैं? कॉटिलिडॉन्स वो पार्ट होते हैं जिनमें फूड स्टोरेज देखने को मिलता है। इसमें क्या होता है, इसमें कह सकते हैं कि फूड स्टोरेज होता है, ठीक है, फूड स्टोर इसमें देखने को मिलता है, चाहे वो आप डाइकॉट प्लांट की बात करते हो चाहे मोनोकॉट की करते हो। जैसे कि मक्के का जो दाना होता है उसमें क्या है, उसमें फूड ही संचित होता है ना, भोजन को इकट्ठा किया जाता है। ऐसे ही जो चना हो गया, मटर हो गया, दालें हो गई, उनमें भी सब में क्या होता है, भोजन को संग्रहित करता है। तो ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पौधे के बीच में एक खाद्य भंडार के रूप में कार्य करता है, बीजांड है, बीजपत्र है, प्रांकुर है या फिर मूलांकुर है। वही क्वेश्चन है, बस हिंदी में ऑप्शन दे दिया है। चलिए बताएंगे क्या होगा इसके लिए राइट आंसर। तो इसको बोलते हैं बीजपत्र। क्लियर, क्या कहा जाता है, कॉटिलिडांस कहते हैं इसको, बीजपत्र कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, टमाटर क्या है, टोमेटो क्या है, आप खाते हो डेली, सब्जी है, फल है, फली है या फिर खाद्य तना है। चलिए, टमाटर का कौन सा पार्ट है जो एडिबल होता है, खाने योग्य होता है? तो टमाटर एक फ्रूट में आता है। क्लियर, टमाटर क्या है, ये एक फ्रूट है और फ्रूट के टाइप में आप टमाटर का कौन सा फ्रूट टाइप पढ़ते हो, तो इसको कहते हैं बेरी टाइप का फ्रूट। ये फ्रूट कौन सा है, तो ये बेरी फ्रूट कहलाता है। ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, इसका साइंटिफिक नेम क्या है ये भी पता होगा आपको। तो टमाटर का साइंटिफिक नेम है लाइको, देखिए लाइको पर्सिकम एस्कुलेंटम, ये इसका साइंटिफिक नेम है टमाटर का, तो ये भी याद रख लीजिए, रख लेंगे। लाइकोपर्सिकम एस्कुलेंटम साइंटिफिक नेम है किसका, टोमेटो का, टमाटर का। आपको पता है इसमें लाइकोपीन नाम का वर्णक पाया जाता है जिसकी वजह से इसका कलर रेड कलर का होता है, है ना। ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किसे सामान्यतः फल के रूप में प्रयोग नहीं किया जाता है? नॉट पूछा है, स्ट्रॉबेरी को, अंगूर को, नाशपाती को या फिर टमाटर को। चलिए इनमें से किसे सामान्यतः फल के रूप में प्रयोग नहीं करते हैं? तो देखिए ये फल तो है लेकिन इसका यूज हम सब्जी के रूप में करते हैं, है ना। टमाटर है तो एक फ्रूट, नो डाउट है तो एक फ्रूट, जैसे कि जिसको आप बोलते हो बेरी फ्रूट है, बट इसका यूज आप सब्जी में करते हो, सब्जी बनाने में, ना कि फ्रूट की तरह खाने में, है ना।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बहुबीजी फल नहीं है? बहुबीजी का मतलब कि उसमें बहुत सारे बीज का फॉर्मेशन नहीं होता है। फर्स्ट ऑप्शन पपीता, बी ऑप्शन सेब, सी ऑप्शन लीची या फिर अनार। चलिए इसमें तो क्लियर ही दिख रहा है कि कौन सा बहुबीजी नहीं है। बताएंगे क्या होगा इसके लिए राइट आंसर। निम्न में से कौन सा बहुबीजी फल नहीं है? तो इसमें आपको पता है ये है लीची, है ना। कुछ लोग सेब लगा रहे होंगे क्योंकि लीची पता नहीं है भैया, लीची में सिंगल फ्रूट होता है ना, लीची में सिंगल फ्रूट होता है और सिंगल सीड होता है उसमें लीची, ठीक है। स्ट्रॉबेरी की बात नहीं कर रहे हैं, कुछ लोग के दिमाग में चल रहा होगा स्ट्रॉबेरी वो रेड कलर का जो होता है, नहीं, लीची अलग होता है, स्ट्रॉबेरी अलग होता है। पपीता, सेब और अनार इनमें क्या है, बहुबीजी होते हैं, इनमें बहुत सारे सीड का फॉर्मेशन होता है, बहुत सारे सीड देखने को मिलते हैं। पपीता जब आप काटते हो बीज से तो उस पर ब्लैक कलर के बहुत सारे सीड होते हैं। अनार के दाने तो आप खाते ही हो, और सेब में भी कई सारे बीज होते हैं। क्लियर? तो ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक फलीदार पौधा है? फलीदार मतलब कि उसमें फली देखने को मिलती है। टमाटर है, गोभी है, आलू है, मटर है। सीधे से ऑप्शन दिख रहा है मटर, है ना। इसका साइंटिफिक नेम क्या है? मटर का साइंटिफिक नेम, इसका नाम है पाइसम सटाइवम, ठीक है। साइंटिफिक नेम पूछा जाता है पाइसम सटाइवम। इसको क्या कहते हैं? इसको ग्रीन पी कहा जाता है, मटर ग्रीन पी, ठीक। पाइसम सटाइवम इसका साइंटिफिक नेम है। और आपको पता है कि इसका प्रयोग किसने किया था? इसका प्रयोग किया था मेंडल ने अपने प्रयोगों में, जो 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 कि आप जेनेटिक्स में पढ़ते हो, तो जेनेटिक्स में मेंडल के द्वारा यही मटर का पौधा लिया गया था अपने प्रयोग में, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। केले का खाने योग्य हिस्सा क्या कहलाता है? केला आप डेली खा रहे होगे तो बताएंगे कि इसमें कौन सा पार्ट आप खाते हो। फल भित्ति खाते हैं, अंतः फल भित्ति और मध्य फल भित्ति खाते हैं, बाह्य फल भित्ति खाते हैं, या फिर बाह्य फल भित्ति और मध्य फल भित्ति खाते हैं। केले का कौन सा भाग होता है जो खाने योग्य होता है? तो इसमें ध्यान रखेंगे इसका एंडोकार्प और मीजोकार्प खाया जाता है। क्या खाते हैं? एंडोकार्प। अच्छा, एंडोकार्प, मीजोकार्प और एक्सोकार्प, ये तीन पार्ट होते हैं जिसको बाह्य फलभित्ति, उसके बाद मध्य वाले को मीजो मीजोकार्प कहते हैं और सबसे अंदर वाले को एंडोकार्प कहते हैं। एंडोकार्प एंड इसमें क्या खाते हैं? मीजोकार्प।
ठीक, इसमें क्या है, एडिबल पार्ट कौन सा है, एंडोकार्प, जिसको अंतः फलभित्ति कहते हैं, और मध्य फलभित्ति। ऊपर का जो छिलका होता है उसको एक्सोकार्प कहते हैं, जिसको बाह्य फलभित्ति कहते हैं, तो उसको निकाल देते हैं, है ना, छिलका निकाल के फेंक देते हैं। बाकी बीच वाला पार्ट मीजोकार्प, जो कि गूदा होता है उसका, वो गूदेदार होता है, और एंडोकार्प वो आपको एक ब्लैक, अगर आप कट करेंगे बीच में तो वो ब्लैक कलर का दिखता है ना, बीच में लाइन जैसा, वो एंडोकार्प होता है। तो ये दोनों आप खाते हो, एंडोकार्प एंड मीजोकार्प। ठीक, चलिए बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अपने जीवन काल में केवल एक बार ही फूल और फल देता है? फर्स्ट ऑप्शन दिया है आड़ू, बी ऑप्शन है अमरूद, सी ऑप्शन अंजीर या फिर केला। चलिए बताएंगे भाई इसके लिए क्या होगा राइट आंसर। निम्नलिखित में से कौन सा अपने जीवन काल में केवल एक बार ही फूल और फल देता है? तो ये पौधा है केले का पौधा। ठीक है, केले के पौधे में एक ही बार देखने को मिलता है। सॉरी, ऑप्शन डी हो जाएगा इसमें राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पादप का एक वर्धी भाग नहीं है, फल, पत्ती, तना या फिर जड़। पादप का एक वर्धी भाग नहीं है, बताएंगे कौन सा एक वर्धी भाग नहीं है, पत्ती, फल, तना या फिर जड़। तो इसमें पत्तियां हो जाएंगी, पत्तियां वर्धी भाग में नहीं आती हैं, बाकी फल, तना, जड़ ये क्या होते हैं, ये वर्धी भाग कहलाते हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पादपों में प्रांकुर जिसको प्लूम्यूल कहा जाता है कहाँ पाया जाता है? पुष्प में, पत्ती में, मूलाग्र में या फिर बीज में? ये भैया कहाँ देखने को मिलता है? डेवलपिंग सीड में देखने को मिलता है। कहाँ पर? ये डेवलपिंग डेवलपिंग सीड में देखने को मिलता है। तो डेवलपिंग सीड में दो पार्ट डेवलप होते हैं, एक तो होता है प्लूम्यूल वाला पार्ट, प्लूम्यूल पार्ट, और दूसरा होता है रेडिकल पार्ट, है ना। प्लूम्यूल वाले पार्ट से किसका डेवलपमेंट होता है? ये सूट सिस्टम डेवलप होता है, और रेडिकल से रूट सिस्टम डेवलप होता है। क्लियर? चलिए, तो ऑप्शन डी हो जाएगा। ये प्लूम्यूल कहाँ देखने को मिलता है? डेवलपिंग सीड का पार्ट होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये आपको फिगर दिया हुआ है, नीचे दिए गए द्विबीजपत्री बीज के चित्र का अध्ययन कीजिए। चित्र में ए, बी और सी द्वारा नामांकित भागों के कार्यों के संबंध में सही विकल्प का चयन कीजिए। चलिए आइए चयन करते हैं। ए बी सी दिया है, ये देखिए ये ए वाला पार्ट है, ये क्या है, ये बी वाला पार्ट है और ये है सी वाला part. Clear? A B C तीन पार्ट आपको दिए हैं, तो उन तीन पार्ट में आपको बताना है कि कौन सा राइट आंसर होगा। चलिए उसको देखिए अच्छे से, उसके बाद बताएंगे क्या होगा इसके लिए राइट आंसर।
ठीक, बताएंगे क्या होगा यहाँ पर राइट आंसर। देखिए फर्स्ट ऑप्शन में दिया है क्या होगा राइट आंसर, तो देखिए यहाँ पर बताएंगे ए के लिए क्या बोलेंगे, बी के लिए क्या कहेंगे और सी के लिए क्या कहेंगे। ए के लिए दिया है फर्स्ट ऑप्शन में भावी प्ररोह मूल है, बी के लिए भोजन का संग्रह करता है एंड सी क्या है भावी मूल है। ए में दिया है भावी मूल भोजन का संग्रह करता है, भावी प्ररोह। सी ऑप्शन में दिया है भोजन का संग्रह करता है, भोजन का संग्रह करता है और भावी मूल। एंड डी ऑप्शन में दिया है भावी प्ररोह, भावी मूल और भोजन का संग्रह करता है। चलिए बताएंगे क्या होगा इसके लिए राइट आंसर। चलिए बताएंगे इसके लिए क्या होगा राइट आंसर, फटाफट से बताएंगे भाई। इसको डिटेल्स में पहले आप फिगर को देखिए, उसके बाद बताइएगा क्या होगा राइट आंसर। तो आइए देखते हैं, इसमें जो ऑप्शन फर्स्ट दिया है उसमें क्या हो जाएगा, उसको कहेंगे भावी प्ररोह मूल कहलाता है। ये ये ऑप्शन ए क्या होगा, ये भावी प्ररोह मूल कहलाता है। बी ऑप्शन ये कॉटिलेडांस है, इसमें क्या करते हैं फूड का स्टोरेज करते हैं, भोजन का संग्रह करते हैं। और जो सी है ये मूल कहलाता है, मेन जो डेवलपिंग सीड का मेन आधार होता है वो सी में है। तो इसमें ऑप्शन ए के साथ जाएंगे, भावी प्ररोह हो जाएगा। उसके बाद क्या है भोजन का संग्रह करता है बी में, और सी में क्या है भावी मूल हो जाएगा। क्लियर, तो ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर। ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पादपों में प्रांकुर कहाँ पाया जाता है, प्लूम्यूल अगेन कहाँ पर पाया जाता है, तो ये बीज में देखने को मिलता है, ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पादपों में निषेचन के बाद बीजांड में परिवर्तित हो जाता है। फर्स्ट ऑप्शन बीज परिवर्तित होता है, युग्मनज परिवर्तित होता है, भ्रूण परिवर्तित होता है या फिर फल परिवर्तित होता है। अच्छा क्वेश्चन है, फर्टिलाइजेशन के बाद बीजांड किसमें परिवर्तित हो जाता है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, पादपों में निषेचन के बाद बीजांड में परिवर्तित हो जाता है, किसमें परिवर्तित हो जाता है, तो यहाँ पर बात कर रहे हैं बीजांड जिसको ओव्यूल बोलते हैं, इसको कहा जाता है ओव्यूल। तो फर्टिलाइज्ड ओव्यूल क्या कहलाता है, मैंने आपको पढ़ाया है। फर्टिलाइज्ड ओव्यूल डेवलप होके सीड का फॉर्मेशन करता है। अच्छा, यहाँ पर अगर अंडाशय की बात करते तो ओवरी क्या होती है, ओवरी डेवलप होके फ्रूट का फॉर्मेशन करती है, है ना। ओवरी जब फर्टिलाइज्ड होती है तो फ्रूट का फॉर्मेशन करती है और ओव्यूल जिसको बीजांड कहते हैं तो इससे बीज का फॉर्मेशन होगा। ऑप्शन ए हो जाएगा right answer. Clear, option A हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर।
चलिए बढ़ेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा उपयुक्त परिस्थितियों में सीडलिंग के लिए के रूप में विकसित हो जाता है? बीजावरण है, बीजपत्र है, भ्रूण है या फिर भ्रूणपोष है। इसमें बताएंगे कि उपयुक्त परिस्थितियों में मतलब कि जब जब कह सकते हैं कि फेवरेबल कंडीशंस हैं तो उस टाइम पे वो सीडलिंग के रूप में परिवर्तित हो जाता है, विकसित हो जाता है, इसको कहते हैं एम्ब्रियो। ठीक है, भ्रूण कहलाता है, ऑप्शन सी हो जाएगा। ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है एम्ब्रियो। क्लियर? तो एम्ब्रियो क्या है, जब फेवरेबल कंडीशन है तो उसके बाद वो किस में परिवर्तित हो जाता है, वो नवोद्भिद मतलब कि सीडलिंग में परिवर्तित हो जाता है, सीडलिंग के रूप में विकसित हो जाता है। ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर। ठीक, तो देखिए बेटा ये आपके जो भी प्लांट मॉर्फोलॉजी के क्वेश्चंस हैं वो सारे के सारे हमने कवर करा दिए। जो भी आपसे इस एग्जाम में पूछे जाते हैं, इस सॉरी इस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस थे वो सारे के सारे हमने कर लिए हैं। तो I hope कि ये क्लास आपके लिए काफी बेनिफिशियल रहेगी। इससे बाहर वैसे ज्यादा कुछ पूछता नहीं है और एक ऑप्शन में जितने चार ऑप्शन होते हैं उसको मैं कोशिश करती हूँ कि उसको डिटेल्स में और थोड़ा बता दूं ताकि और अच्छे से तैयार हो जाए। ठीक है, तो चलिए इसको पढ़ लीजिएगा। बाकी मिलते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट क्लास में। पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए। All the best, thank you class.